लगुतम समापवर्त्य आओ देखें, लगुतम समापवर्त्य या लसव से क्या मतलब है? मैं यह मानके चलती हूँ कि आप पहले से ही जानते हैं कि गुणज क्या है? तो आओ इन दो संख्याओं पर विचार करें. 6 और 9 6 के गुणज हैं 6, 12, 18 और 24 यह निश्चत तोर पर 6 का पहाड़ा भी है. इसी तरह से 9 के गुणज हैं 9, 18 और 27 सांजे गुणज हैं 18, 36, 54, इत्यादी क्या हम सभी सांजे गुणजों को परिभाशत कर सकते हैं? नहीं, क्योंकि हम किसी संख्या के सभी गुणजों को नहीं जान सकते हैं. क्योंकि किसी संख्या के गुणज अनन्थ तक जाते हैं, इनका कोई अन्थ नहीं हैं. किसी संख्या के पहाड़े को सूची बद्ध करने में आप अनन्थ तक जा सकते हैं. तो किसी संख्या के ये सभी सांजे गुणज हैं जो आप पटल पर देख रहे हैं और सबसे छोटा सांजा गुणज 18 है क्या हम उच्चतम सांजा गुणज परिभाशित कर सकते हैं? नहीं, क्यूं नहीं? कारण वही है कि उच्चतम सांजा गुणज अनंत में होगा क्योंकि गुणजों का कोई अंत नहीं है चलो एक और उधारण लेते हैं तीन संख्याओं पर विचार करें पांच, दस और पंदरा पांच के गुणज हैं पांच, दस, पंदरा, इत्यादे मैंने यहां असी तक लिग दिया है और पंदरा के गुणज हैं अथा सांज़े गुणज हैं यह और भी हो सकते हैं क्योंकि इनका कोई अंत नहीं है सबसे छोटा सांजा गुणज तीस है और इसी तरह हम दी गई संख्याओं का लगुतम समापवर्त्य ग्याद करते हैं